दोस्तों हमारे चैनल गान भंडार में आपका बहुत-बहुत स्वागत है। आज हम जानेगे शुनिका आविशकार कस ने किया लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लिस सब्सक्राइब कर ले ताकि हमारे आगे आने वाले सभी विडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके शुनिका आविशकार गनट के इतिहास में एक महान खोज है और ये दुन्या में होने वाले कुछ महान अविशकारों में से एक है शुनिक आविशकार की गनट में अत्यंत महत्वपून भूमिका है। पूर्णांकु तथा वास वही संख्या प्राप्त होती है और शूने के पीछे लगे बिना कोई संख्या बड़ी नहीं बन सकती, एक में शूने लगाए तो दस हो जाता है और शूने बढ़ाते जाए संख्या बड़ी होती जाएगी सैकड़ा, हजार, लाक, दस लाक, करोड, दस करोड, अरब और फिर खरब है यदि शूने का आविश्कार नहीं होता तो शायद इतनी बड़ी संख्या नहीं होती और गणिट को हैल करना भी बड़ा मुस्किल होता, इसलिए शूने की अविश्कार को इतना महवववपून माना जाता है शूने का आविश्कार कस ने और कप किया ये हाज तक ये जानकारी चुपी हुई है लेकिन भारती गणितों की वर्षों से ये दवा करते रहे हैं कि शूने का आविश्कार भारत में किया गया था, कहा जाता है कि शूने का आविश्कार भारत में पांचवे शताब्दी के मद्द में शूने का आविश्कार आर्यभट जीने कि या उसके बाद ही ये दुनिया में प्रचलेत हुई लेकिन अमेरिका के ए गणितुगी कहना है कि शुनिका आविशकार भारत में नहीं हुआ था। अमेरिकी गणितुगी आमेरिक जेल ने सबसे पुराना शुनि कमबोडिया में खुजा है। और कहा जाता है कि सर्वनन्दि नामक तिगंबर जैन मुनि द्वारा मूर रूप से प्रकृत में रचित लोक विभाग नामक ग्रंथ में शुनिका उल्लेक सबसे पहले मिलता है। इस ग्रंथ में दशमलो संख्या पथदी का भी उल्लेक है और ये हो उल्लेक सं 498 में भारती गणितुगी एवं खगोल वेत्ता आर्यभट ने आर्यभटिय में कहा है। और सबसे पहले भारत का शुनियारब जगत में से फर नाम से प्रचलित हुआ लेकिन फिर लाटन, इटालियन, फ्रेंच आदी से होते हुए इसे अंग्रिज में जीरों कहते हैं। लेकिन शुनिकी अविश्कार को लेकर कुछ अलग तथे भी है कि अगर शुनिका अविश्कार पाँचवी सिदी में आर्यभट जीने किया था। दोस्तों आपको हमारा विडियो कैसा लगा प्लिस कमेंट जरूर करें ताकि हम आपके लिए ऐसे ही अच्छे विडियो लाते रहें।